हेलो एवरीवन भारत के संवैधानिक इतिहास यानी कि Indian legal constitutional history की जब भी हम बात करते हैं तो तीन मेजर केस निकल के सामने आते हैं। They are first Raja Nand Kumar case second Patna case and the third one is Cossijurah case. तो जो सबसे मेन हमारा केस है वो है राजा नंद कुमार केस। इस केस को हम एकदम short में समझते हैं सो that आप इसको एज अ स्टोरी लाइन में समझ के और एग्जाम में उसको लिख सके। हुआ क्या था? राजा नंद कुमार केस एक ऐसा केस है जो भारत के इतिहास में एक बहुत बड़ी भूमिका निभाता है और एक बहुत बड़ी जगह इस केस ने पा रखी है। What's the reason behind it? पहला कि ये भारत में पहली न्यायिक हत्या का केस है और दूसरा कि राजा नंद कुमार वो पहले ऐसे व्यक्ति थे जिसे भारत में फांसी की सज़ा दी गई थी। आइए देखते हैं इसके फैक्ट्स क्या कहते हैं। राजा नंद कुमार जो हैं वो एक हिंदू ब्राह्मण थे और एक बहुत ज़्यादा प्रॉस्परस व्यक्ति थे। इन्होंने ब्रिटिश काल के समय अंग्रेजों की बहुत बड़ी बड़ी पदों पर काम किया, जिसमें से एक रेवेन्यू कलेक्टर पद भी था। ये बंगाल के काफ़ी ख्याति रखने वाले व्यक्तियों में से एक हुआ करते थे। ब्रिटिश कंपनी के ये इतने ज़्यादा लॉयल थे कि इन्हें लोग ब्लैक कर्नल के नाम से भी जानते थे, यहाँ तक कि ब्रिटिशर्स खुद भी इन्हें ब्लैक कर्नल कहते थे। उस समय ब्रिटिश काउंसिल हुआ करती थी गवर्नर जनरल की, जिसमें कि गवर्नर जनरल के साथ चार मेंबर हुआ करते थे। तो उस समय वॉरेन हेस्टिंग्स जो है बंगाल के गवर्नर जनरल हुआ करते थे और वहाँ पे ही चार में से तीन मेंबर्स ऐसे थे जो हेस्टिंग को पसंद नहीं करते थे और केवल एक मेंबर जिनका नाम बैरविल था वो वॉरेन हेस्टिंग के करीबी थे और उन्हें बेहद ज़्यादा पसंद करते थे। इन तीनों व्यक्तियों ने जो कि वॉरेन हेस्टिंग को पसंद नहीं करते थे, उन्होंने क्या किया, राजा नंद कुमार को अपना मोहरा बनाया और राजा नंद कुमार को ऐसे खूब सारे एविडेंस ला के दिए और कहा कि जो हेस्टिंग है वो बहुत ज़्यादा रिश्वतखोर है और वो कई लोगों से रिश्वत ले चुका है, आपके साथ भी उन्होंने रिश्वत मांगी थी, तो आप जाकर और काउंसिल में उस चीज़ की कंप्लेन करें। मार्च 1775 में नंद कुमार ने एक लेटर दिया और काउंसिल में एक लेटर दिया और उसमें ये बताया कि जो वॉरेन हेस्टिंग है उन्होंने एक लाख रुपए जो है नंद कुमार से लिए उनके बेटे को, उनका जो बेटा था गुरुदास, उसको दीवान बनाने के लिए। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जो वॉरेन हेस्टिंग है उन्होंने मुन्नी बेगम से ढाई लाख रुपए रिश्वत ली ताकि वो अपने ही बेटे की कस्टडी ले सकें। तो ये जो सारे इल्ज़ाम थे वो जब काउंसिल में पेश हुए और फाइनली जब उस पर प्रोसीडिंग्स चली तो ये चीज़ सामने आई कि हाँ, वास्तव में जो हेस्टिंग है उन्होंने रिश्वत ली थी और उन्हें पनिशमेंट ये दी गई कि आपने जितना भी पैसा एज ए रिश्वत लिया है वो आपको सारा पैसा कंपनी ट्रेजर्स में जमा कराना होगा, जो कि पैसा उस समय हुआ करता था तीन लाख चौपन हज़ार एक सौ पाँच, यानी कि three lakh fifty four thousand one zero five rupees. ये जब मुद्दा हुआ तो ये इससे वॉरेन हेस्टिंग की इमेज बहुत ज़्यादा ख़राब हुई और वॉरेन हेस्टिंग ने ये सोच लिया कि इतनी इंसल्ट का बदला अब मैं राजा नंद कुमार से लेकर रहूँगा। वो मौका तलाश रहा था कैसे भी करके और राजा नंद कुमार को किसी न किसी केस में फंसाने के लिए। क्योंकि वो गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग, कुछ ही महीनों बाद उसने क्या किया, राजा नंद कुमार को अरेस्ट करवा लिया और क्या रीज़न दिया कि इन्होंने जो governor general, existing governor general है वो, उनको और उनके मित्र को फंसाने की कोशिश करी, उनके खिलाफ कॉन्स्पिरेसी करी और उनको अलग अलग प्रकार के केसेस में फंसाना चाहा और उनके ऊपर सारा ये षड्यंत्र रचा जिससे कि, जिसमें कि जो वॉरेन हेस्टिंग है वो फंस गए। ये उन पे केस लगाया, लेकिन साथ ही उन्हें पता था कि केवल इस केस से वो राजा नंद कुमार को बहुत कड़ी सज़ा नहीं दिला पाएँगे, इसलिए उन्होंने क्या किया, साथ ही में उनके ऊपर फोर्जरी यानी जालसाजी का केस भी लगा दिया। जो जालसाजी का चार्ज उन्होंने राजा नंद कुमार के ऊपर लगाया, वो जो केस है वो 1765 में एग्जीक्यूट हुई एक डीड के ऊपर था, जब सुप्रीम कोर्ट एग्जिस्टेंस में भी नहीं थी, और उसके बावजूद भी वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में उनके खिलाफ मुकदमा चलाया गया। और जो अंग्रेज़ हमारे जस्टिस हुआ करते थे, जस्टिस इम्पे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने खुद जो विटनेसेस थे उनका क्रॉस एग्जामिनेशन किया। यानी कि ये देखना बहुत ही अजीब हुआ उस समय कि जजेस जो हैं, जो जस्टिस हैं, वो खुद क्रॉस एग्जामिनेशन कर रहे हैं, विटनेसों की जांच कर रहे हैं। तो वो सारा सब कुछ देखा गया। क्यों? क्योंकि जो जज थे वो वॉरेन हेस्टिंग के बहुत अच्छे फ्रेंड थे और वॉरेन हेस्टिंग उस समय गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे। इसी प्रकार फाइनली उनके ऊपर जो चार्जेस थे वो सही साबित हुए और राजा नंद कुमार को फांसी की सज़ा सुना दी गई। And finally on fifth August 1775 सुबह आठ बजे उन्हें फोर्ट विलियम के पास कूली मार्केट में, कूली बाज़ार में फांसी की सज़ा दे दी गई। सो now इस केस में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस उठे कि इसको न्यायिक हत्या क्यों कही, कहा गया। तो न्यायिक हत्या कहा जाने का इसका रीज़न ये है कि यहाँ पर लॉ का मिसयूज़ किया गया राजा नंद कुमार को फंसाने के लिए और केवल बदला लेने के पर्पस से उसे फंसाया गया। और एक काफ़ी ईमानदार व्यक्ति राजा नंद कुमार हुआ करते थे और उन्हें केवल अपनी ईमानदारी का ये कर चुकाना पड़ा कि उन्हें अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। यहाँ पे बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी कि जब सुप्रीम कोर्ट एग्जिस्टेंस में ही नहीं थी और वो इतना पुराना केस था, तो क्या सुप्रीम कोर्ट को उस केस पर सुनवाई करने का अधिकार था या नहीं, जबकि वो जो सुनवाई है वो काउंसिल में ही, जो पुरानी अदालतें थी उन्हीं में हो जानी चाहिए थी। इसी प्रकार इस केस में बहुत सारी ऐसे फैक्ट्स थे, बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जिन्हें दरकिनार करा गया और ना ही उनका ट्रायल प्रॉपरली हुआ। और this is the biggest reason why this case is called judicial murder. और भी अगर आप किसी केस के बारे में जानना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, आप केस का नाम बताइए और उसको समराइज़ करके हम यहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं। And don't forget to follow me on Instagram, travel diary of Naina. Thank you so much.